Himanshu Kumar Gandhi विचार के सामाजिक और राजनीतिक कार्यकर्ता हैं। उनका जन्म 1965 में मुजफ्फरनगर में हुआ। उनकी पढ़ाई मेरठ, हरदोई, दिल्ली और जयपुर में हुई और उन्होंने जर्नलिज्म में पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री हासिल की। 1992 में हिमांशु और उनकी पत्नी वीना भल्ला Dantewada जाकर रहने लगे, जहां उन्होंने वनवासी चेतना आश्रम का गठन किया और 22 साल वहां वह आदिवासियों के साथ रचनात्मक कार्यों में जुटे रहे। सलवा जुडूम प्रक्रिया का विरोध करने के कारण उनके आश्रम को उजाड़ दिया गया और उन्हें Dantewada छोड़ना पड़ा। हिमांशु आज भी मानवाधिकारों के लिए लड़ रहे हैं। नमस्कार हिमांशु जी, thank you, शुक्रिया, आपका स्वागत है Ahimsa Conversations में।
नमस्ते जी। जी, बहुत धन्यवाद।
तो जी आपका धन्यवाद। तो बचपन से अगर अपन शुरू करें तो सबसे पुरानी क्या याददाश्त है आपकी अहिंसा के विचार या उसके अनुभव या उसकी चुनौती के बारे में?
देखिए, मेरे पिताजी, मेरे ताऊजी वो स्वतंत्रता संग्राम में थे, फ्रीडम स्ट्रगल में। मेरे ताऊजी तो नेहरू जी के साथियों में से थे। कांग्रेस के जो बुक है उसके फ्रंट पर जो फोटो है उसमें कांग्रेस सेवा दल 1940 का फोटो छपा हुआ है, जिसमें दस्ता नायक सेंटर में मेरे ताऊजी बैठे हैं, जवाहरलाल नेहरू साइड में बैठे हैं एक सामान्य कैडेट के रूप में, और
आपके ताऊजी का नाम?
पंडित ब्रह्म प्रकाश शर्मा मुजफ्फरनगर। अभी भी अगर आप मुजफ्फरनगर जाएं तो एक बहुत बड़ा गेट बना हुआ है, स्वतंत्रता संग्राम सेनानी पंडित ब्रह्म प्रकाश शर्मा स्मृति द्वार। तो वो नेहरू जी के साथियों में से रहे। मौलाना आजाद, लाल बहादुर शास्त्री हमारे घर में 2 साल रहे। चंद्रशेखर जो प्राइम मिनिस्टर थे वो 6 महीना अंडरग्राउंड रहे। राजनारायण जो इंदिरा गांधी के खिलाफ चुनाव लड़े थे और जीते थे, हेल्थ मिनिस्टर बने थे, वो हमारे घर में 2 साल रहे। तो इस तरीके से हमारा घर जो था वो अड्डा था फ्रीडम फाइटर्स का। मेरे फादर ने 42 के मूवमेंट में मुजफ्फरनगर रेलवे स्टेशन को आग लगा दी और वो फिर फरार हो गए। फिर Gandhi जी के साथ उनका पत्र व्यवहार हुआ। Gandhi जी ने हमारे पिताजी को अपने आश्रम में बुला लिया और फिर पिताजी Gandhi जी के साथ रहे सेवाग्राम में। और जो नई तालीम का कार्यक्रम था Gandhi जी का उसमें रहे। फिर विनोबा भावे ने जब भारत में भूमि की जो अन्याय है, जमीनों की जो असमान होल्डिंग है, उसके खिलाफ भूदान आंदोलन शुरू किया, लैंड गिफ्ट मूवमेंट, तब पिताजी उसमें शामिल हो गए। उत्तर प्रदेश में हमारे पिताजी को मंत्री पद दिया गया और उनको जमीन बांटने की जिम्मेदारी दी गई। पिताजी ने 20 लाख एकड़ जमीन बांटी, लेकिन खुद भूमिहीन रहे। तो हमारे घर में ये गांधीवादियों का और सर्वोदय के लोगों का, भूदान के लोगों का बहुत आना जाना होता था। तो वो बहुत ही सहज संस्कार उस तरह का मिलता रहा Gandhi जी के विचारों का। और पिताजी कहते थे कि Gandhi बापू कहते थे कि नौजवानों को गांव में जाना चाहिए और गांव में रहना चाहिए, नहीं तो भारत का लोकतंत्र गुंडों का लोकतंत्र बन जाएगा। तो मैं और मेरी पत्नी अपनी शादी के 20 दिन के बाद दिल्ली छोड़कर अपना सूटकेस पैक करके एक गांव में, छत्तीसगढ़ के Dantewada जिले के एक अंदर आदिवासी गांव में जाकर एक पेड़ के नीचे हमने रहना शुरू कर दिया था। और
ये कौन से साल की बात होगी?
1992, और उसके बाद हम 18 साल वहां रहे जी। तो ये तो <laughs> सब पुरानी चीजें हैं जी।
ये Dantewada जाने का कैसे फैसला हुआ? क्योंकि तब तक ये इलाका काफी तनावपूर्ण बन चुका था और एक तरफ सरकार, एक तरफ Maoists, वो पूरा माहौल बताइए कि जहां आप, जब आप वहां पहले तो वहां जाने का आपने कैसे सोचा और वहां आपको क्या माहौल मिला, खासकर ये हिंसा और अहिंसा के विषय को लेकर आपने वहां क्या देखा?
जी। असल में सन 88 में निर्मला देश पांडे, हमारे पिताजी और कुछ अन्य गांधीवादियों ने उस इलाके में जाकर करीब 15 दिन बिताए थे आदिवासियों की स्थिति को समझने के लिए। तो मैं भी एक युवा होने के नाते बहुत ही शुरुआती दिन थे मेरे, मैं 18-19 साल का था, तो उनके साथ चला गया और वहां पर जो हालत देखी उसमें मुझे लगा कि लोगों के पास अपनी समस्याओं के समाधान के लिए जो संवैधानिक और अहिंसक रास्ते हैं उनको प्रयोग करने की जरूरत है। दूसरी तरफ वहां नक्सलवादी आ गए थे जो अब लोगों को ये एहसास दिला रहे थे कि सरकारी बंदूक का मुकाबला बंदूक से किया जा सकता है, और वो काफी सफल भी हो रहे थे। तो मुझे लगा कि गांधीवादियों के लिए एक चुनौतीपूर्ण स्थान है जहां हम अहिंसा को सिद्ध कर सकते हैं। फिर तो उसके 4 साल बाद फिर शादी हुई और अपनी पत्नी को लेकर, मेरी पत्नी भी एक गांधीयन फैमिली से है, उनके पिताजी की मौसी Gandhi जी की फैमिली डॉक्टर थी, डॉक्टर सुशीला नैयर। तो वो उनके जो भारत में हेल्थ मिनिस्टर भी रही, Gandhi जी की फैमिली डॉक्टर थी। तो हम दोनों ने शादी के 20 दिन बाद हम चले गए और हमने यही तय किया कि हम वहाँ अहिंसा, संविधान, इसको वहाँ पर सिद्ध करेंगे कि ये काम कर सकता है।
वहां आप रहने लग गए,
जी
पर कार्य क्या चला?
हाँ, तो अब असल में हम लोग जब बहुत किताबें पढ़ के जाते हैं शहर से, मेरा तो जन्म शहर में ही हुआ, कभी गांव देखा नहीं था, गांव में जाकर रहना शुरू कर दिया। तो सवाल ये आता है कि जो किताबों में पढ़ा था उन विचारों को जमीन पर उतारेंगे कैसे? तो जमीन पर तो लोग हैं, अब वहां वो विचार जानते नहीं, वो तो उस वक्त उनको ये नहीं पता था देश का नाम क्या है। वो हमसे पूछते थे, वहां पर 12 किलोमीटर दूर एक कस्बा है Dantewada से जिसका नाम गीदम है, तो पूछते थे कि दिल्ली गीदम के उस तरफ है या इस तरफ है। तो हम लोग वहां रहना शुरू किया। हमने देखा कि यहाँ अभी Gandhi और विनोबा और अहिंसा और सर्वोदय इसकी बात करने की बजाय सबसे पहली जो समस्या है वो ये है कि मलेरिया बहुत है, लोग हर घर में बीमार हैं, पीने का पानी नहीं है, राशन की दुकान 6 महीने में एक बार खुलती है, राशन भी नहीं मिलता, स्कूल में बच्चे 5वीं पास नहीं हुए हैं पिछले 40 साल में, ANM नहीं आती है, मलेरिया वर्कर नहीं आता है। तो ये सारी चीजें पहले तो ठीक से चलें। तो हमने लोगों को बताना शुरू किया कि उनके लिए सरकार ने क्या व्यवस्था की है, उनके राइट्स क्या हैं, एंटाइटलमेंट्स क्या हैं, और फिर उसके अराउंड उनको ऑर्गेनाइज करना शुरू किया। फिर उनको लेकर ऑफिसर्स के पास जाना शुरू किया, फिर उनके यहाँ हैंड पंप्स लगने शुरू हुए, उनके यहाँ फिर हमने दवाई बांटना शुरू किया, मलेरिया स्लाइड बनाते थे, दवाई देते थे, घर घर जाते थे। मेरी पत्नी का जो मेकअप बॉक्स था उसको खाली करके हमने उसमें दवाइयाँ भर ली और उसको लेकर हम घर घर जाते थे। तो इस तरीके से हमने लोगों के साथ राब्ता किया, संबंध बनाए, और फिर स्कूल ठीक से चलने लगे, राशन शॉप्स खुलने लगी, आंगनबाड़ी चलने लगी। फिर वहाँ के जो अधिकारी थे वो बहुत खुश हुए कि भाई दिल्ली से एक कपल आकर यहाँ गांव में जंगल में रह रहा है।
फिर हमें सरकारी कमेटीज का मेंबर बनाया और फिर हमारे पास बहुत लोगों ने आकर के कहा कि हम आपको मदद देना चाहते हैं। फंड्स खूब आने लगे और धीरे धीरे हम जो दो लोगों ने शुरू किया था वो काम, 1000 साथी हमारे हो गए, 1000 का स्टाफ हो गया। हम 4 जिलों में फैल गए। और
इस संस्था का क्या नाम रखा आपने?
वनवासी चेतना आश्रम जी। और हम लोगों ने फिर watershed development, livelihood, sanitation, education, community education, community health, इस पर बहुत कार्यक्रम चलाए वहाँ पर और बहुत ही शानदार काम हुआ वहाँ पर जी।
इस दौरान आपको जो लोग ये जो माओइस्ट विचार या मार्क्सिस्ट लेनिनिस्ट विचार के जो लोग थे, जो मानते हैं कि जो दबे कुचले लोग हैं उनकी हिंसा जो है वो वाजिब होती है, वो जरूरी होती है, इन लोगों से आपका क्या, क्योंकि ये तो हो नहीं सकता कि आप उनसे मिले ना हो और वो उन्होंने आपके काम को देखकर कोई प्रतिक्रिया ना की हो, तो वो क्या प्रतिक्रिया थी? और आप दोनों, ये दोनों बिल्कुल अलग विचारधाराओं के बीच में क्या डायनामिक बना?
असल में हमें ये भी समझना चाहिए कि जो मार्क्सिस्ट, लेनिनिस्ट, माओइस्ट, ये सब बहुत सारी विचारधाराएं हैं, शेड्स हैं बहुत सारे। यहाँ तक कि माओवादी विचारधारा में भी उस वक्त बहुत सारे फ्रैक्शंस थे और लेनिनिस्ट, मार्क्सिस्ट वो माओवादियों से बिल्कुल अलग हैं। जी, मार्क्सिस्ट में भी 40 एक करीब पार्टियां हैं, तो सब एक नहीं है। सरकार अलबत्ता कई बार ये कोशिश करती है गलतफहमी पैदा करने की कि जितने भी कम्युनिस्ट हैं वो सब एक हैं और सब माओवादी हैं। ऐसा नहीं है। सीपीआई माओइस्ट एक अलग गुट है जो प्रतिबंधित है और सिर्फ वही हिंसक, जिसको सशस्त्र संघर्ष कहते हैं, वो जो सशस्त्र संघर्ष में विश्वास रखता है उसको वो रेजिस्टेंस कहते हैं। और उनका कहना है कि हमला सरकार ने किया है, जनता उसका प्रतिकार कर रही है, रेजिस्टेंस कर रही है। और वो कोट करते हैं भगत सिंह के उस कोटेशन को जिसमें भगत सिंह ने भी वायसराय को चिट्ठी लिखी थी और उन्होंने कहा था कि एक युद्ध की स्थिति विद्यमान है, लेकिन ये युद्ध भारतीय जनता के ऊपर थोपा गया है संसाधनों पर कब्जा करने और उसके श्रम की लूट के लिए, और ये युद्ध तब तक जारी रहेगा जब तक ये संसाधनों की लूट और मजदूरों की मजदूरी की लूट, श्रम की लूट बंद नहीं हो जाती। भले ही अंग्रेज चले जाएं, लेकिन ये लड़ाई जारी रहेगी। तो वो इसको कोट करते हैं और कहते हैं कि भगत सिंह को मानने वाले हम लोग हैं। बहरहाल उनके साथ हमारी रास्ते को लेकर मतभेद है। हमें लगता है कि उनका जो रास्ता है वो वहां नहीं पहुंचाएगा जहां वो पहुंचना चाहते हैं, और जनता को भी वहां नहीं पहुंचाएगा जहां वो जनता को ले जाना चाहते हैं। तो उनके साथ हमारे मतभेद हैं। बहरहाल उनसे मुलाकात हुई और जब वो चाहते हैं तभी हम मिल सकते हैं उनसे, हम जब चाहें तब नहीं मिल सकते। और हमारी बहसें हुई, बहुत लंबी लंबी बहसें हुई, पूरी पूरी रात की बहस हुई उनके साथ। लेकिन उन्होंने कभी हम पर हमला नहीं किया, बल्कि उन्होंने ये हमें चुनौती जरूर दी। जैसे वहां पर एक बार एक गांव में 19 निर्दोष आदिवासियों को पुलिस ने लाइन में खड़ा करके गोली से उड़ा दिया था। सिंगारम नाम का गांव था। और उस मामले को लेकर के हम लोग हाई कोर्ट में गए थे जब 2009 की।
ये कौन से साल की बात होगी?
और जब मैं ले जा रहा था तो वहां पर एक नक्सली स्क्वाड आया, जिसकी जो नेता थी वो एक लड़की थी, और उसने कहा कि आप गांधीवादी हैं, मैं आपको रोकूंगी नहीं, आप ले जाइए इन्हें अदालत, लेकिन मैं आपको चुनौती देती हूँ, आप इन्हें न्याय नहीं दिला सकते। ये व्यवस्था आदिवासियों को न्याय दिला ही नहीं सकती, न्याय मैं दिलाऊंगी, मैं मार दूंगी पुलिस वालों को। और मैंने सुप्रीम कोर्ट को एक पत्र लिखा था जब सोनी सोरी के साथ, सोनी सोरी के गुप्तांगों में पुलिस के पुलिस अधीक्षक ने पत्थर भरवा दिए थे, और उस पुलिस अधीक्षक को राष्ट्रपति ने वीरता पुरस्कार दिया था, और सुप्रीम कोर्ट में सोनी सोरी के शरीर से निकले हुए पत्थर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की टेबल पर रख दिए गए थे। उसके बावजूद उस मामले में कोई न्याय नहीं हुआ। तब मैंने सुप्रीम कोर्ट को ये लिखा था कि आपने आदिवासियों को न्याय न देकर इस व्यवस्था को नहीं जिताया है, आपने उस आदिवासी को जिता दिया जिसने ये कहा था कि अगर तुमने इन आदिवासियों को न्याय दिला दिया तो मैं बंदूक रख दूंगी और गांधीवादी बन जाऊंगी। आपने मुझे हराया, आपने Gandhi के अहिंसा को हरा दिया, आपने उस आदिवासी लड़की जो नक्सलवादी बन गई है उसकी बंदूक को जिता दिया। तो दिक्कत हमें ये है कि हमारी जो सरकार और हमारी जो व्यवस्था है वो हरा रही है जनता को, वो जनता के विरुद्ध है। इसलिए हमारी पहली शिकायत और हमारी पहली लड़ाई इस व्यवस्था से है कि न्याय दो, गरीब को न्याय दो, आदिवासी को न्याय दो, दलित को न्याय दो, जो जिनका आर्थिक शोषण हो रहा है उन मजदूरों को न्याय दो, तब इस समाज में शांति आएगी। क्योंकि शांति तब तक नहीं आ सकती जब तक समाज में अन्याय विद्यमान है। और दिक्कत की बात यह है कि जब हम न्याय की बात करते हैं तो सरकार कहती है ये माओवादी हैं।
हमारे आज बहुत सारे साथी जेलों में पड़े हुए हैं, सुधा भारद्वाज, आनंद तेल तुमड़े, गौतम नवलखा और बहुत सारे 12 से ज्यादा लोग हैं। ये लोग कौन है? ये लेखक हैं, वकील हैं, सामाजिक कार्यकर्ता हैं, EPW के संपादक, कवि हैं, EPW के संपादक रहे हैं गौतम नवलखा।
कवि हैं।
सुधा भारद्वाज अमेरिका में पैदा हुई, लंदन में पढ़ाई हुई, सारी जिंदगी एक हवाई चप्पल और सूती साड़ी पहनकर मजदूरों के लिए काम किया। हाई कोर्ट का जज बनने का ऑफर आया, ठुकरा दिया। दिल्ली में लॉ पढ़ा रही थी, उस वक्त उनको उठाकर जेल में डाल दिया गया। उनके घुटनों में दर्द है, 2.5 साल से उनको जमानत नहीं दी जा रही है। तो ये सरकार उन लोगों पर हमला कर रही है जो अहिंसा, लोकतंत्र, धर्मनिरपेक्षता, आर्थिक न्याय, इसकी रक्षा कर रहे हैं। इसलिए आज अगर अहिंसा पर किसी तरफ से खतरा है तो वो नक्सलियों की तरफ से नहीं है, वो सरकार की तरफ से है, वो अदालतों की तरफ से है, वो व्यवस्था की तरफ से है। इसलिए हमारा जो पहला प्राथमिकता है वो इस व्यवस्था को ठीक करने का है। ये व्यवस्था ठीक हो जाएगी तो देश में अहिंसा का शासन हो जाएगा, हिंसा समाप्त हो जाएगी। हिंसा समाप्त करने के लिए आपको हिंसा बढ़ाने की जरूरत नहीं है। हम सोचते हैं कि CRPF ज्यादा भेज दो, नक्सलवाद खत्म हो जाएगा, वो आज तक नहीं हुआ। आग से कभी आग नहीं बुझती है, वो तो न्याय से बुझेगी। जब हम न्याय बढ़ाएंगे शांति हो जाएगी।
आपके आश्रम पर हमला हुआ और एक किस्म से आपके साथियों को, आपको वहां से करीब करीब खदेड़ दिया गया।
जी
तो ये थोड़ा सा समझाइए कि ये व्यापक संदर्भ तो आपने बताया, इस व्यापक संदर्भ में वो क्या प्रसंग था कि आप जो वहां अहिंसा का काम कर रहे थे, आपको वहां से एक किस्म से उजाड़ दिया गया,
जी
और आपने उसका कैसे सामना किया? मतलब आपके लिए अंदरूनी कितनी चुनौती रही होगी,
जी जी।
क्योंकि आपको अपने क्रोध, अपनी भावनाओं से भी तो जूझना हुआ होगा, तो वो जरा बताइए कि वो आपने कैसे कैसे जूझे आप?
तो जैसा मैंने आपको बताया कि हम लोग वहां पर काम कर रहे थे, हमारा 1000 का स्टाफ था। हम लोग गांव-गांव में स्वास्थ्य, शिक्षा, रोजगार, self help, natural resources management, इन सब का काम कर रहे थे। तभी सरकार ने वहां पर एक अभियान शुरू किया जिसका नाम था सलवा जुडुम।
सलवा जुडूम समझाने से पहले मैं थोड़ा सा और पीछे ले चलता हूं आपको। जब हम 1992 में बस्तर पहुंचे, उसी समय एक नई आर्थिक नीतियां दुनिया भर में आ रही थी, न्यू इकोनॉमिक रिजीम, और वो था कि जिसको एलपीजी कहा जाता है, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन, जिसमें जो ग्लोबल कैपिटल थी वो गरीब देशों की तरफ दौड़ रही थी। वो Latin America, Africa, Philippines, South Asia की तरफ दौड़ रही थी और वो कब्जा कर रही थी नेचुरल रिसोर्सेज पर, मिनरल्स पर, समुद्र के तटों पर, जंगलों पर, नदियों पर, पानी पर, इन पर कब्जा कर रही थी। भारत में भी, और उसमें यह था कि सरकारों से कहा जाता था डीरेगुलराइज कर दो, कानून खत्म कर दो, विदेशियों के आने के लिए रास्ता खोल दो, पूंजी मुक्त रूप से आनी चाहिए, उसके ऊपर बंदिश हटा दो, लाइसेंस खत्म कर दो, वो सारा चल रहा था, डीरेगुलराइज कर दो। तो छत्तीसगढ़ सरकार ने 100 कंपनियों के साथ एमओयूज किए और सरकार कहती है कि हम नक्सलियों को इसलिए मारते हैं क्योंकि ये भारत के संविधान को नहीं मानते। तो हम सरकार से पूछते हैं कि आप मानते हो संविधान? संविधान तो ये कहता है कि आदिवासी इलाकों में 5वीं अनुसूची लागू है और 5वीं अनुसूची क्षेत्र में बिना आदिवासियों की ग्राम सभा की अनुमति के सरकार 1 इंच जमीन नहीं ले सकती, वहां कोई प्रोजेक्ट नहीं लगा सकती जब तक ग्राम सभा उसकी इजाजत ना दे दे, अप्रूवल ना दे दे। लेकिन सरकार ने क्या किया, सरकार ने 5000 गुंडे इकट्ठे किए, उनको 303 राइफलें दी और उनसे कहा कि तुम लोग स्पेशल पुलिस ऑफिसर हो, और उनके साथ पैरामिलिट्री फोर्सेस को जोड़ा गया और आदिवासियों के गांव पर हमले शुरू किए गए। 650 आदिवासियों के गांव जलाए गए, हजारों लोगों को मार डाला गया, हजारों महिलाओं से बलात्कार हुए, जेलें ठसाठस भर दी गई आदिवासियों से, क्षमता से अधिक, यहां तक कि आदिवासियों को जेल में सोने के लिए जगह नहीं मिलती थी, सिर्फ 2 घंटे एक शिफ्ट सोती थी, फिर उसको उठा दिया जाता था। इंटरनेशनल रेड क्रॉस जो दुनिया की हर जेल में जा सकता है, Sudan, Afghanistan, Pakistan, international red cross को छत्तीसगढ़ में जेलों में जाने की इजाजत नहीं थी। यहां तक कि बाद में इंटरनेशनल रेड क्रॉस को माओवादी समर्थक संगठन कहकर छत्तीसगढ़ से बाहर निकाल दिया गया। ये जब सब चल रहा था और उसी दौरान सरकार ने ये जो 5000 गुंडे इकट्ठे किए, राइफलें दी, उसका नाम रखा गया सलवा जुडुम शांति अभियान। लेकिन इस अभियान में गांव जलाए जाते थे, गांव पर हमला होता था और जो आदिवासी बहुत सीधे साधे शरीफ आदिवासी हैं वो इन फोर्सेस को देखकर जंगल में भागते थे, भागते लोगों पर गोली चलाई जाती थी, उनकी फसलें जला दी जाती थी, घर जला दिए जाते थे, उनके अनाज के गोदाम जला दिए जाते थे और महिलाओं के साथ बलात्कार और बच्चों को मारना, बूढ़ों को मारना, वो भाग नहीं पाते थे। ये सब चला भयानक तौर पर। इसके खिलाफ नंदनी सुंदर, रामचंद्र गुहा वगैरह सुप्रीम कोर्ट में गए, हम लोगों ने केस डाले और सुप्रीम कोर्ट ने इसको एंटी कॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर किया। हम लोग वहां जब काम कर रहे थे तो ये जो 650 गांव हैं, इनके बाहर पूरी तरह से घेराबंदी कर दी गई थी, कॉर्डन कर दिया गया, ताकि यहाँ के आदिवासी बाहर निकलकर अपने लिए चावल ना खरीद पाए, भूखे मर जाएं, भाग जाएं, जमीनें खाली कर दें। और स्कूल बंद कर दिए गए, आंगनबाड़ी बंद कर दी गई, स्वास्थ्य केंद्र बंद कर दिए गए, ताकि आदिवासी मर जाएं और भाग जाएं। तो हम लोगों ने यूनिसेफ से बात की और हमने इन गांव का सर्वे करने का निश्चय किया। हमारी जो सर्वे टीम थी उस टीम को सीआरपीएफ ने पकड़कर 3 दिन तक पीटा, दांत एक साथी के तोड़ दिए, एक के हाथ तोड़ दिया, एक के ईयर ड्रम्स फट गए। और उसके बाद जब हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस करी, फिर सरकार जो हमें अनुदान दे रही थी, जो हमें हर एडवाइजरी कमेटी में अपना मेंबर बनाती थी, हमें जो कलेक्टर, एसपी, मिनिस्टर हमारी तारीफें करते थे, वो सब हमारे खिलाफ हो गए। और उसके बाद हमें नोटिस आया और 2 दिन के अंदर बुलडोजर लाकर 1000 सिपाही, एंटी लैंडमाइन व्हीकल, बुलडोजर्स ला करके हमारा 18 साल पुराना 7 एकड़ में जो आश्रम था, जहां हॉस्पिटल था फ्री, जहां पर डॉर्मेट्रीज थी, ट्रेनिंग हॉल्स थे, स्टाफ क्वार्टर्स, ऑफिस, गवर्नमेंट का अपना टेलीफोन टावर, 4 कुएं, ट्यूबवेल, सब कुछ नष्ट कर दिया 2 घंटे के अंदर, पूरा तहस नहस कर दिया 18 साल पुराना आश्रम
ये कौन से साल की बात है?
2009 में जी। उसके बाद भी हम किराए के मकान में शिफ्ट हुए, वहां काम जारी रखा। लेकिन फिर वहां एक गांव है ताड़मेटला, सॉरी गोमपाड़। गोमपाड़ में जाकर के 16 आदिवासियों को सीआरपीएफ की कोबरा बटालियन ने तलवारों से काट डाला था, जिसमें 1.5 साल के एक बच्चे का हाथ काट दिया था, उसकी माँ के सिर में चाकू मार दिया, उसकी 8 साल की बहन को मार दिया, दादा नाना नानी को मार दिया और 16 लोगों को कत्ल कर दिया था। वो केस लेकर हम सुप्रीम कोर्ट आए। मेरे एक मित्र ने आकर मुझसे कहा कि आज रात को आपको मारा जाएगा, पुलिस आपको गोली से उड़ा देगी, मेरे घर पर 1 घंटे में हमला होगा। मेरे दोस्त के घर पर हमला हुआ, वो निकल चुका था अपने परिवार के साथ, उसका घर तहस नहस कर दिया, मोटरसाइकिल ले गए, लैपटॉप उठाकर ले गए, टीवी फोड़ दिया, पूरा घर उसका तहस नहस कर दिया। और मेरे घर को पुलिस ने चारों तरफ से घेर लिया था। उस रात मुझे मारा जाना था और मुझे ये फैसला करना था कि मुझे शहीद बनना है या इस लड़ाई को जारी रखना है। तो मैंने लड़ाई जारी रखने का फैसला किया और मैं आधी रात को बाउंड्री वॉल जंप करके 1 किलोमीटर झाड़ियों में रेंगते हुए निकला और फिर वहाँ एक टैक्सी मेरा इंतजार कर रही थी। मैं रायपुर पहुँचा और एयरपोर्ट। 10 साल मैं बाहर रहा। मेरे खिलाफ बहुत सारे वहाँ फर्जी मामले बना दिए गए थे। मेरे बाद मेरी एक स्टूडेंट थी सोनी सोरी, उनका भतीजा लिंगा कोड़ोपी, इन लोगों ने आवाज़ उठाने की कोशिश की। इन दोनों की रिहाई के लिए फिर हम लोगों ने कैंपेन चलाया। ये 2.5 साल बाद जमानत पर रिहा हुए और अब ये वहाँ शानदार ह्यूमन राइट्स का काम कर रहे हैं, ह्यूमन राइट्स प्रोटेक्शन का। हम इनके साथ हैं और ये जो संविधान को बचाने की, कानून को बचाने की, लोकतंत्र को बचाने की जो हमारी मुहिम है वो बदस्तूर जारी है। हम अदालतों में पदयात्राओं के माध्यम से, वर्कशॉप, सेमिनार्स के माध्यम से ये पूरी जो लूट है इसको उजागर करते हैं। मुझे अमेरिका बुलाया गया, मैं वहाँ ईस्ट कोस्ट से लेकर वेस्ट कोस्ट तक, New York, New Jersey, Philadelphia, Berkeley, San Diego, San Francisco, बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ में, बॉस्टन, हार्वर्ड और MIT वगैरह सब में मेरे लेक्चर्स हुए। यूनाइटेड नेशंस में मैं गया, वहाँ जाकर के मैंने ये सारी चीज़ें बताई और ये सब तब से लेकर के हम लगातार लगे हुए हैं और कोशिश कर रहे हैं कि कैसे न्याय की स्थापना हो, संविधान अपना फंक्शन कर पाए, अहिंसा फिर से जीते और सरकारी बंदूकें और गैर सरकारी बंदूकें दोनों शांत हो जाएं। ये हमारी कोशिश बदस्तूर जारी है।
आपकी बात से मुझे ये भी लग रहा है कि ये जो व्यवस्था का जो रवैया है, ये कोई भी पार्टी पावर में हो रवैया बहुत ज्यादा नहीं बदलता, ऐसा है क्या?
बेशक बेशक, जो हमारी पॉलिटिकल क्लास है और जो भारत की इकोनॉमिक सिस्टम है, वो यही मानता है कि भारत का विकास पूंजीपति करेंगे, उन्हें रिसोर्सेस सौंप दो, उन्हें सारे सब्सिडी दे दो, उनको बैंक से लोन दे दो और उनको जमीनें सौंप दो। फिर जमीनें जब जनता देने का विरोध करे तो सीआरपीएफ लगा के जनता को पीट दो। ये उद्योग, ये जो पूंजीपति हैं, ये विकास कर देंगे। और हमने देखा कि ये मॉडल बुरी तरह फेल हुआ है। इसमें करोड़ों करोड़ लोग बेरोजगार हो गए, क्योंकि एक पूंजीपति जब एक उद्योग लगाता है तो वो लाखों लोगों को बेरोजगार कर देता है। जो काम हाथ से हो सकता है, ग्रामोद्योग में हो सकता है, वो एक बड़ा प्लांट उन लाखों लोगों के हाथ से रोजगार छीन लेता है और पैसे को एक आदमी की तिजोरी में इकट्ठा कर देता है। ये ठीक Gandhi जी की विचारधारा के विपरीत है। ये हिंसा को बढ़ावा देता है, गरीबी को बढ़ावा देता है, अन्याय को बढ़ावा देता है। ये पॉलिसीज कांग्रेस भी चलाती रही, कम्युनिस्ट पार्टियों की सरकार जहां रही वहां भी उन्होंने यही किया। आपको याद होगा बंगाल में नंदीग्राम और सिंगूर ठीक वही था जो छत्तीसगढ़ में भाजपा कर रही थी, वही सीपीएम बंगाल में कर रही थी, और वही कांग्रेस की सरकारें अपने राज्यों में कर रही थी। बीजू पटनायक अपने नवीन पटनायक अपने उड़ीसा में कर रहे थे। सब जगह सभी पार्टियां, और उत्तर प्रदेश में मायावती वही कर रही थी। उन्होंने भी वहां पर मायावती के समय में दिल्ली के नजदीक नोएडा में भट्टा पारसौल में किसानों के घर जलाए गए थे जमीन लेने के लिए। तो सारे देश में जितने भी हमारी पॉलिटिकल पार्टियां हैं, ये एक तरीके से दक्षिणपंथी हैं, पूंजीवादी हैं। इनमें से कोई भी गांव का विकास, गांव की अर्थव्यवस्था, विकेंद्रित अर्थव्यवस्था ना तो इसको समझती है, ना इनका हिम्मत है कि ये इसका साथ दे दें, क्योंकि इनका जो पॉलिटिकल चंदा है वो इन्हीं पूंजीपतियों से आता है। इनकी पार्टियां पूंजीपतियों के चंदे से चुनाव लड़ती हैं, इसलिए इनमें हिम्मत ही नहीं है कि ये कह सकें कि हम बड़े उद्योगों को बंद कर देंगे, कुटीर उद्योगों को बढ़ावा देंगे, गांव-गांव में रोजगार बढ़ाएंगे, आर्थिक न्याय लाएंगे। और जब तक ये नहीं होगा भारत में शांति नहीं आएगी।
कुछ लोगों का ये कहना होगा इसके जवाब में कि भाई 60-70 साल तो हमने KVIC को चांस दिया, तो KVIC कुछ नहीं कर पाया, तो इसका आप थोड़ा अपने तरफ से इसका वो इसको जवाब दीजिए।
जवाब
हाँ, कि और ये किस तरह से ये खोखला वो दावा है।
जी जी, देखिए, आजकल हम लोग एक किताब पढ़ रहे हैं ग्रुप में, उसका नाम है भारत में अंग्रेजी राज। यह किताब सुंदरलाल जी ने लिखी थी और जो हमारे मुजफ्फरनगर के ही थे।
सुंदरलाल बहुगुणा।
नहीं, सुंदरलाल जी थे, बहुत पुराने थे, लेखक थे, और सन 28 में अंग्रेजों ने इस किताब को जब्त कर लिया था।
अच्छा।
और Gandhi जी ने उस वक्त इस किताब के बारे में लिखा था कि हमें अंग्रेजों के इस कदम के खिलाफ सत्याग्रह करना चाहिए, इस किताब के अंश छापने चाहिए और बीच बाजार में खड़े होकर पढ़ना चाहिए। इस किताब में पहले तो ये वर्णन है कि किस तरीके से अंग्रेजों ने धोखाधड़ी करके एक राजा को अपनी तरफ मिलाकर दूसरे राजा के खिलाफ इस्तेमाल किया और कैसे वो धीरे धीरे काबिज होते गए। उसके बाद आजकल हम पढ़ रहे हैं कि अंग्रेजों ने कैसे भारत के गांव को बर्बाद किया, कैसे यहाँ के कुटीर उद्योगों को बर्बाद किया। और उसमें वो बताते हैं, लिखा है कि ये कहा जाता है कि पूंजीवाद मुक्त अर्थव्यवस्था है, इसमें जो अच्छा माल बनाएगा, सस्ता माल बेचेगा वो टिकेगा और जिसका माल घटिया और महंगा होगा वो मार्केट से बाहर हो जाएगा। लेकिन अंग्रेजों के वक्त में अंग्रेजों का मिल का बना हुआ कपड़ा महंगा होता था और घटिया भी होता था, और भारत का हाथ से बना हुआ कपड़ा सस्ता भी होता था और अच्छा भी होता था। तो अंग्रेजों का माल बिक नहीं पा रहा था, तो अंग्रेजों ने कानून बनाकर भारतीय सामान पर चुंगी और टैक्स बढ़ाया, कपास पर और बने हुए कपड़े पर, और भारतीय जुलाहों का इतना शोषण किया कि उनको अपने अंगूठे कटवा लेने पड़े। और ऐसा करके कानून, सरकारी दमन के द्वारा उन्होंने अपने उद्योग को बढ़ावा दिया, फ्री मार्केट के द्वारा वो अपने उद्योग को नहीं बढ़ा पाए। यही हम आज भी देखते हैं। आज भी जो भी बड़े बड़े पूंजीपति हैं वो सरकारी बंदूकों के दम पर चल रहे हैं। चाहे वो जमीनें हड़पनी हो तब सरकारी बंदूक का इस्तेमाल किया जाता है, मजदूर जब न्यायोचित मजदूरी मांगता है तब उसको पीटने के लिए सरकार अपनी पुलिस भेजती है, मजदूरों को लाठी मारती है, गोली चलाती है, जेलों में डाल देती है। तो इस तरीके से हम देखते हैं कि पूंजीपति हमेशा सरकारी मदद से चल रहा है। इसके अलावा आप अगर गांव में, आप जानते हैं, कपड़ा बना सकते हैं, जूता बना सकते हैं, स्टेशनरी बना सकते हैं, आप साइकिल बना सकते हैं, ब्रेड बना सकते हैं, हजारों आइटम है जो गांव में बन सकते हैं। लेकिन सरकार इन्हीं चीजों को बनाने के लिए बड़े उद्योगों को एक तरफ KVIC खड़ा कर देगी दिखाने के लिए, लेकिन दूसरी तरफ बड़े उद्योगों को कहेगी कि तुम भी ये माल बना सकते हो। अब अगर आप पी साईनाथ की रिपोर्ट देखें तो आपको पता चलेगा कि बदनाम तो किया जाता है गरीबों को कि गरीबों को सरकार बड़ी सब्सिडी देकर बिगाड़ रही है, सरकार इनको <coughs> आलसी बना रही है। लेकिन असलियत यह है कि सरकार इन बड़े उद्योगपतियों को बहुत बड़ी बड़ी सब्सिडी देती है, लाखों करोड़ रुपए की सब्सिडी देती है। वो सारे आंकड़े पी साईनाथ ने अपनी एक सीरीज लिखी है जिसमें सारा बताया है। तो ये उद्योगपति जो साबुन बनाता है उसमें सरकारी सब्सिडी की मदद से वो गांव के बने हुए साबुन से सस्ता बेचता है। आप अगर बिस्किट खरीदते हैं तो आप देखेंगे गांव का बना हुआ बिस्किट महंगा होगा, बड़े उद्योग का बना हुआ बिस्किट सस्ता होगा। तो गांव का उद्योग मर जाता है, और वो मरता नहीं है, वो मारा जाता है। सरकार के नीतियों और सरकार की गतिविधियों के कारण गांव का उद्योग नष्ट होता है। अगर सरकार ये करना बंद कर दे और सरकार रिजर्व कर दे कि ये चीजें बड़े उद्योग नहीं बना सकते, फिर देखिए कैसे कुटीर उद्योग नहीं चलेंगे, कैसे गांव-गांव में रोजगार नहीं आएगा, कैसे गांव की हालत नहीं बदलती है। गांव हमारा फिर से समृद्धि का केंद्र बन सकते हैं। जो गरीब है उसको और गरीब बनाया जा रहा है, जो अमीर है उसको और अमीर बनाया जा रहा है, अन्याय को बढ़ाया जा रहा है। ये रास्ता शांति का रास्ता नहीं है।
ये इस ढांचागत हिंसा को जब हम देखते हैं तो हम अहिंसा में कैसे विश्वास बनाए रखें? थोड़ा आप नौजवानों को एड्रेस कीजिए। जो मैं कई नौजवानों को मिलती हूँ जो अहिंसा की तरफ आकर्षित हैं, उनको ये बात तो समझ आती है कि हिंसा का जवाब हिंसा से नहीं कायम बनेगा, वो सोल्यूशन हिंसा के, you can't fight violence with violence. लेकिन उनको ये नहीं समझ आता कि भाई इस परिस्थिति में अभी जो हम जिसमें हैं उसमें अहिंसा का रास्ता हम कैसे अपनाएं। तो एक तो कुछ अपने अंदरूनी डिसिप्लिन का शेयर करिए कि हर इंसान अपने भीतर क्या ऐसी साधना कर सकता है जिससे उसमें ये ताकत पैदा हो, और क्या औजार क्या है, what are the methods today.
देखिए, सबसे पहली चीज है कि हम ये समझें कि Gandhi का क्या मार्गदर्शक था। Gandhi का मार्गदर्शक था सत्य। सत्य हमारा भी मार्गदर्शक है। और सत्य ये है कि आज जो भी व्यवस्था में हो रहा है वो इंसानी लालच का नतीजा है। हर इंसान चाहता है कि उसके पास ज्यादा से ज्यादा हो, वो ज्यादा से ज्यादा एक्यूमुलेट करना चाहता है। अंबानी भी अंदर से डरा हुआ है या अडानी भी अंदर से डरे हुए हैं। वो सोचते हैं कि कहीं खत्म ना हो जाए, मेरी धन दौलत खत्म ना हो जाए, इसलिए ज्यादा इकट्ठा कर लो। ये इंसानी कमजोरी है और ये हम सब में भी है। इसलिए जब हम जानते हैं कि ये लालच हर इंसान की कमजोरी है, तो फिर हिंसा किसके खिलाफ करेंगे?
ये लड़ाई तो मेरे अपने खिलाफ भी है ना, मेरी भी अपनी पर्सनल लड़ाई है कि मैं कैसे लालच से दूर हूं। जब मैं लालच से दूर होऊंगा तब मैं दूसरों को कहूंगा कि आप भी लालच मत कीजिए, और मैं पूरे समाज को लालच से मुक्त होने की बात कह सकता हूं। तो ये तो पर्सनल लड़ाई है, और जब हम जानते हैं ये पर्सनल लड़ाई है, हमारी अपने भीतर की भी लड़ाई है, तो फिर हिंसा किसके खिलाफ? और हिंसा से लालच खत्म नहीं हो सकता। हिंसा से आप किसी के शरीर को नुकसान पहुंचा सकते हैं, किसी को थोड़े वक्त के लिए डरा सकते हैं, लेकिन उसे बदल नहीं सकते। हमारी कोशिश बदलने की है कि हम ये बताएं लोगों को कि आपका जो लालच है वो दरअसल डर में से निकला है। आप डरते हैं कि खत्म हो जाएगा, डरिए मत। इस प्रकृति के पास सबके लिए है, और आपको कितना चाहिए? आप दो कमीज नहीं पहन सकते, दो थाली खाना नहीं खा सकते, दो बिस्तर पर नहीं सो सकते। आपको एक बिस्तर, एक थाली खाना, एक कमीज एक वक्त में चाहिए, इससे ज्यादा आप इस्तेमाल नहीं कर सकते। क्यों इकट्ठा कर रहे हैं? क्यों दुनिया के लिए दुख पैदा कर रहे हैं? क्यों संसार में युद्धों को जन्म दे रहे हैं? क्योंकि Gandhi कहते थे, युद्ध रणभूमि में लड़ने से पहले हमारे मस्तिष्क में पैदा होता है। और युद्ध के दो कारण हैं, लोभ और दूसरे से छीनने की वृत्ति, नफरत। लोभ और नफरत। Gandhi कहते थे कि इन दोनों को अपने दिमाग में पहचानना है और फिर संसार में के दिमाग से निकालना है। लोभ और नफरत अगर समाप्त हो जाएगी तो दुनिया से युद्ध समाप्त हो जाएगा, और जो अहिंसक एक मानवता का जो बहुत नेचुरल स्थिति है, वो कहीं दूर नहीं जाना है उसके लिए। दरअसल युद्ध और नफरत और लोभ के समाप्त होते ही दुनिया में शांति और अहिंसा का राज वो विद्यमान है, उसको कहीं से लाना नहीं है, कहीं हमें जाना नहीं है उसके लिए। तो ये हमारी पर्सनल कन्विक्शन भी है, हमारी पर्सनल समझ भी है, और ये हमारी गाइडिंग फोर्स भी है कि सत्य को पहचानो, वो कहते रहो, उसके लिए काम करते रहो, और फिर जो कीमत चुकानी हो वो चुकाओ। हमने सत्य को पहचाना, उसकी कीमत चुकाई। आज मेरी संस्था के ऊपर बुलडोजर चल चुका, आज मेरे पास कोई संस्था नहीं है, कोई स्टाफ नहीं है, कोई मेरे जीवन यापन का स्थायी आधार नहीं है। ये सब हमने कीमत चुकाई है इसके लिए, और लेकिन खुश है, संतोष है कि हमने सच्चाई के लिए को चुना, सत्य के लिए खड़े हुए, न्याय के लिए खड़े हुए और अन्याय के खिलाफ लड़े और उसकी कीमत चुकाई। अगर वो कीमत चुकाने की हिम्मत है तभी हमें सत्य और अहिंसा के रास्ते पर चलना चाहिए, क्योंकि ये आसान रास्ता नहीं है, ये रास्ता बहुत कुर्बानी मांगता है। खाली हम ये सोचें कि हम प्यारी प्यारी बातें कर लेंगे और उससे दुनिया बदल जाएगी, वो नहीं होने वाला। इसके लिए बहुत कीमत चुकानी पड़ती है।
तो जब बहुत अंधकार महसूस होता है तो कई साथी, कई खासकर यंगर पीपल, नहीं कई अपनी उम्र के भी लोग जो इनफैक्ट जिनको लगता है कि हमने तो पूरे जीवन ये काम किए लेकिन कुछ नहीं निकल पा रहा, ये जो निराशा का अंधकार है, इसके अंततः इसके ऊपर आप कुछ कहिए कि जब लोगों को, जब साथियों को ये लगता है कि अरे भैया अपन बिल्कुल अंधकार में घिरे हुए हैं, तब आप कैसे उम्मीद की लौ कायम रखते हैं?
नहीं, मुझे हमेशा लगता है कि हम बहुत असरदार लोग हैं, हमारा बहुत असर है, हमसे सरकारें डरती हैं, हमसे ये व्यवस्था कांपती है। इसलिए मुझे लगता है कि हम बहुत प्रभावशाली, हम बहुत कर पा रहे हैं। हम इस व्यवस्था को लगातार हिलाते रहते हैं, हम इसको चुनौती देते रहते हैं। हम एक विचार के बीज को, एक संभावना को जिंदा रखे हुए हैं। अगर हम नहीं होंगे तो ये संभावना को नौजवानों तक कौन पहुंचाएगा कि ये हो सकता है, ये सपना है। हम उस सपने को नई पीढ़ी तक पहुंचा रहे हैं। और जिनको निराशा है, निकले वो बाहर, बाहर निकलकर अभी सत्य बोलने लगे, अभी पुलिस आ जाएगी। आज की व्यवस्था सत्य, अहिंसा और न्याय जैसे, धर्मनिरपेक्षता जैसे शब्दों से डरती है। इतनी डरपोक व्यवस्था हमने पहले कभी नहीं देखी थी। तो ये तो सबसे ज्यादा हमारे लिए फेवरेबल टाइम है। जिसको निराशा हो रही है कि कुछ नहीं हो रहा, आप निकलिए तो सही बाहर, नजदीक के स्कूल कॉलेज में पहुंचिए और बात करिए आजादी की लड़ाई, उसके क्या लक्ष्य थे, सामाजिक आर्थिक न्याय, धर्मनिरपेक्षता, आजादी की लड़ाई में सभी धर्मों के मुसलमानों का क्या योगदान है, आप बात करना शुरू कीजिए। अब भी पुलिस आ जाएगी और आपको रोक देगी, मत बोलिए सच्चाई। देखिए कि कितना डरते हैं ये लोग सच्चाई से। निकलिए घर से, करिए पदयात्रा, एक स्कूल दूसरे स्कूल, बस्ती बस्ती बोलना शुरू करिए, अभी आपको पुलिस उठा लेगी। तो ये वक्त बहुत चुनौतीपूर्ण है और बहुत फेवरेबल है। अंधकार जितना ज्यादा होता है, एक दिया उतना ज्यादा चमकता है। ये हमारे चमकने का वक्त है। मुझे बार बार मैसेज आते हैं कि सरकार आपको अरेस्ट करने की तैयारी कर रही है। मैं बहुत खुश होता हूं कि मुझे नोटिस में लिया जा रहा है। मैं इतना महत्वहीन नहीं हूं कि मुझे नेग्लेक्ट कर दिया जाए, इग्नोर कर दिया जाए। मुझे इग्नोर करना मतलब मुझे यानी सच्चाई को, जो सच बात है, विचार है, विचार को आप इग्नोर कर ही नहीं सकते। विचार आपके ऊपर ऐसा जोरदार प्रहार करता है कि जो झूठ है वो घबरा जाता है, लड़खड़ा जाता है।
बहुत बहुत शुक्रिया और मेरी शुभकामनाएं आपके कार्य के लिए।
जी, बहुत धन्यवाद बातचीत करने के लिए।